मैं अजविन केजरिवाल एंड कमपनी और पूरे इंडिय अलायंस को कहना चाहता हूँ मोदी जी 75 साल के हो जाई इससे आपको अनन्दित होने की जरूरत नहीं है ये भारतिय जनता पार्टी के सम्विदान में कहीं नहीं लिखा है मोदी जी ही ये टम पूरी करेंगे और मोदी जी ही आगे देश का नेतरुत्तव करते रहेंगे इसमें भारतिय जनता पार्टी में कोई कन्फूजन नहीं है एक कन्फूजन खड़ा करना है हमने इस देश की 12 करोड बेहनों को गैस का सिलिंडर दिया है 14 करोड लोगों को घर में पिने का पानी दिया है नल से जल दिया है हमने 14 करोड टॉइलेट्स बनाए है 80 करोड लोगों को 5 किलो मुप्त रासन प्रतिव्यक्ति प्रतिमा दिया है 60 करोड लोगों को 5 लाग तक का पूरा स्वास्त का खर्चा दिया है हमने वादा किया था हम देश को सुरक्षित करेंगे आज देश की सुरक्षा को सुनिश्चित करने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है हमने कहा था हम देश के अर्थतंत्र को पट्री पर चड़ाएंगे, 11 वे नंबर पर एक अर्थसास्त्री प्रदानमंत्री छोड़ कर गए थे, उसको हमने पांचवे नंबर पर लाने का काम किया है, और तीसरी टम में निश्चीत रूप से देश का अर्थतंत्र संसार में ती वाद भी हमने की है, महिला रिजर्वेशन हमने समाप्त किया है, वादा हमारा समाप्त किया है, महिला रिजर्वेशन देने का काम भी पूरा किया है, और एस्ट्री, स्ज, ओबीसी के आरक्षन को भी हमने सुरक्षित किया है, तोड मरोड कर एजंडे को, हमारे संकल्पत्र को अपनी दुरुष्टी से देखना ठीक नहीं है एक ही सरकार है आजादी के बाद जो 92 परसंट वादों को संकल्पों को पूरा करकर 10 साल के बाद चुनाओं में जा रहे हैं देखे मैं यही कहना चाहिए था इन लोगों का माइनोरिटी वॉट बेंक की लालच इतनी बड़ी है कि सर्जिकल स्ट्राइक को भी क्रिटिसाइज कर रहे हैं सर्जिकल स्ट्राइक भारत की रक्षा निति के इतनी महतवपूर्ण अहम गटना थी कि जिसने दुनिया के सामने अमेरिका और इजराई के बाद भारत को तीसरा देश हमरा जूरा जो अपनी सीमा और सेना के साथ अगर कोई छेड़खानी करता है तो घूस कर जवाब देन का दम रखता है पूरे देश को सर्जिकल स्ट्राइक पर घर्व है मगर रेवन त्रेड़ी सारोजनिक रूप से नहीं बोल सकते आप अकेले मिले तो साथ कह देंगे मैं एक बात स्पष्ट करना चाहता हूं एक इंट्रीम बेल सुप्रीम कोट ने सिर्फ और सिर्फ चुना प्रचार करने के लिए एक तारिक तक का बेल दिया गया है और दो तारिक को उनको फिर से एजंचियों के सामने सरंदर करना है और अगर अर्विन केजरिवाल इस चीज को क्लीन चीट मानते हैं तो मुझे लगता है इनकी कानून की समझ बड़ी निर्बल है अमिद भाई मुख्यमंत्री तेलंगाना ने एक इंटरव्यू में और कल भी अपने मीट दप्रेस में कहा कि निवेश तेलंगाना में निवेश करने से रुखा जारा है उन्होंने टेसला का एक्जांपल दिया और उन्होंने ये भी कहा कि चुनाओ खत्म होगा तो मैं बक परतार्रण सरकार के प्रदानमंत्री जी को मिल सकते थे तो मदद चाहिए तो और मागनी भी चाहिए इसमें क्या है हर राज्य अपने स्टेट के इन्वेस्टमेंट के लिए मदद मागता है मगर यहां जीच प्रकार का रेंपड करॉप्शन का एट्मोस्पियर हुआ है कौन इन्वेस्टमेंट करेगा आप भी अगर इदनेश में जाना चाहोगे तो चार बार सुचो और केसी हार को मैं कहना चाहता हूँ कि भाई रीजोनल पार्टी की बाद आप जरूर करो आपका अधिकार है तिलंगाना की जनता को ताई करना है आप काउंटिंग के दिन देख लेना भारतिय जनता पार्टी यहां दस से ज्यादा कमल के साथ यसस्वी बनकर बाहर आएगा भाईया मगर पहले एक बात समदलो उनकी बेज है कि मोदी जी को बढ़ ले जाएंगे मोदी जी को बदलना ही नहीं है मैंने सपस्ट कर दिया आप बैट जब अरे भाई पहले मूल क्यूं ऐसा बोले हैं कि 75 के बाद मोदी जी को बढ़ लेंगे वो ताय हो चुका है नहीं अजय पहले हो चुका है